ये बात आ गई समझ में, क्या बोला मैंने? अब हमारे पास क्या होगा, equation of plane in vector form क्या हो जाएगा, equation of plane in vector form क्या हो जाएगा, R dot n cap, R dot n cap is equals to D, किसके इक्वल होगा, डी के। आर डॉट एन कैप कैसे लिखेंगे, एन वेक्टर क्या हमारा two I minus three J plus four K, two I cap minus three J cap plus four K cap. ये तो ओ एन वेक्टर लिखा ना, इसको इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देंगे तो हमारा एन कैप वेक्टर आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा, two square plus of minus three square plus of four square, ऐसे हो गया। और डिस्टेंस क्या दे रखा है, six by root twenty nine. ये हमारा प्लेन का रिक्वायर्ड प्लेन जो है उसका इक्वेशन आ गया। जो प्लेन तुमसे पूछ रहा है ना, ये प्लेन का इक्वेशन आ गया, ठीक है ना। यहाँ तक आ गई बात समझ में। अब इसको कार्टेशियन फॉर्म में भी बोला है कि कार्टेशियन फॉर्म में लिखो रूट ट्वेंटी नाइन। ये क्या बोल रहा है, कार्टेशियन फॉर्म में लिखो। तो कार्टेशियन फॉर्म में तो एक सेकंड का काम है, वेक्टर फॉर्म से कार्टेशियन फॉर्म में चेंज करने में कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। अब तो मेरी बात को ध्यान से जरा सुनो। अगर मैं क्या करूं कि इसको ऐसे लिख दूं, आर वेक्टर डॉट, ये क्या लिखा है, two I cap minus three J cap plus four K cap, और यहाँ क्या लिखा है, रूट ट्वेंटी नाइन लिखा है, ठीक है। और ये क्या है, six by root twenty nine. एक बार मैं लिखता हूँ, तो यहाँ पे इसको मैंने लिखा आर वेक्टर डॉट, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ two by root twenty nine I cap plus minus three by root twenty nine J cap plus four by root twenty nine K cap is equals to six by root twenty nine. ये किस फॉर्म में आ गया, ये exact R vector dot n cap is equals to D. इस फॉर्म को देख के तुम क्या बता सकते हो, इस फॉर्म को देख के बता सकते हो कि प्लेन का जो डिस्टेंस है ओरिजिन से वो तो गिवन है, ये आ जाएगा राइट हैंड साइड में, डिस्टेंस है तो ये हमेशा पॉजिटिव होगा। और ये क्या है, ये एन कैप का काम कर रहा है, मतलब कि प्लेन पर जो नॉर्मल वेक्टर है ना, जो नॉर्मल वेक्टर ओरिजिन से पास कर रहा है, वो ये नॉर्मल वेक्टर के अलोंग यूनिट वेक्टर है। समझ में आ गई बात, ये तो क्लियर हो गया। यही हमसे पूछ रहा था, हमसे जो इक्वेशन पूछा था इसका ही इक्वेशन बोला था जो हमने निकाल के दे दिया, ये हमारा रिक्वायर्ड इक्वेशन हो गया। अब क्या है कि इसको तुम बात को ध्यान से देखो, सुनो, ठीक है, इस बात को सुनो ध्यान से, क्या बोल रहा हूँ कि अब ये हमारा रिक्वायर्ड इक्वेशन है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि अगर मैं ऐसे कर दूँ root twenty nine left hand side से और root twenty nine right hand side से क्या करूँ, कैंसिल कर दूँ, तो हमारा इक्वेशन क्या आ जाएगा, आर डॉट ये आ जाएगा two i cap minus three j cap plus four k cap is equals to six by sorry six. तो बात को ध्यान से सुनना और क्या समझाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ उसको समझना है। तुम लोग अक्सर यहीं पे गलत गलती कर देते हो। ये भी हमारा वेक्टर ये प्लेन का इक्वेशन है वेक्टर फॉर्म में, बट ये किस फॉर्म में है, ये r vector dot n vector is equals to D की जगह डी वन डाल दो, ये इस फॉर्म में है। समझ में आ रही बात? देखो ये भी वेक्टर इक्वेशन है प्लेन का, बट इस इक्वेशन में और इस इक्वेशन में क्या डिफरेंस है वो बता रहा हूँ। ये जो हमारा है ना, ये नॉर्मल वेक्टर है, ये ओ एन वेक्टर आ गया, ये जो ओ एन वेक्टर स्टार्टिंग में लिखा है ना, ये ओ एन वेक्टर आ गया। और ये किस फॉर्म में है, ये जो है ये ओ एन वेक्टर के डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर है। ठीक है, अगर तुमने प्लेन के इक्वेशन को इस फॉर्म में रखा और अगर तुमने बोल दिया कि प्लेन का ओरिजिन से डिस्टेंस ये सिक्स है, तो फिर यहाँ पे गलती कर दूँ। यही बच्चे गलती करते हैं अक्सर, इसीलिए मैं इसको बार बार इंफेसिस करके समझा रहा हूँ। ये अगर तुमने वेक्टर को इस फॉर्म में रखा ना, वेक्टर को इस फॉर्म में रखा, तो यहाँ से तुम प्लेन का डिस्टेंस ओरिजिन से नहीं बता सकते हो। तुमको प्लेन का डिस्टेंस अगर ओरिजिन से बताना है तो तुमको वेक्टर को इस फॉर्म में ही रखना पड़ेगा, इस फॉर्म में रखना पड़ेगा, तभी जाके तुम प्लेन का डिस्टेंस ओरिजिन से बता सकते हो। Means r vector dot n cap is equals to D. ठीक है, अगर ये हम मान लो कि हमारे पास प्लेन का इक्वेशन इस फॉर्म में दे रखा है, तो ये तो हमें पता है कि डॉट के बाद जो लिखा हुआ है ये तो नॉर्मल वेक्टर है, तो तुम क्या करो फटाफट नॉर्मल वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकाल लो। ठीक है, और मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दो इस इक्वेशन को, और जैसे ही तुम ये नॉर्मल वेक्टर के मैग्नीट्यूड से इस इक्वेशन को डिवाइड करोगे तो राइट हैंड साइड में जो बनेगा उसको पॉजिटिव ही बनाना है। मान लो कि राइट हैंड साइड में आ गया minus six upon root twenty nine, तो माइनस को इधर भेज दो, इसके साथ मल्टीप्लाई कर दो, तो राइट हैंड साइड पॉजिटिव बन जाएगा। तो फिर जो राइट हैंड साइड में बचेगा वो क्या बचेगा, distance of the plane from the origin. इस बात को ध्यान में रखना है, काफी इंपॉर्टेंट बात है। ठीक है, अब क्या बोल रहा है इसमें क्वेश्चन में, also find the Cartesian form. तो कार्टेशियन फॉर्म निकालना तो बहुत आसान है। कार्टेशियन फॉर्म में निकालने के लिए क्या हो गया, कार्टेशियन फॉर्म में देख लो, इक्वेशन इन कार्टेशियन फॉर्म।
कार्टेशियन फॉर्म निकालना तो बहुत आसान है। कार्टेशियन फॉर्म में क्या करोगे, आर वेक्टर को क्या लिख दोगे? मान लो कि इस फॉर्म में अगर हमें कार्टेशियन फॉर्म, तो आर वेक्टर को क्या लिखेंगे हम? आर वेक्टर को हम क्या लिखते हैं हमेशा, X I cap plus Y J cap plus Z K cap, ऐसे लिख लिया। तो हमारे पास क्या है, यहाँ पे लिखा X I cap plus Y J cap plus Z K cap, इसका डॉट लेना हमें किसके साथ, two by root twenty nine I cap plus minus three by root twenty nine J cap plus four by root twenty nine K cap, ये किसके इक्वल हो जाएगा, six by root twenty nine. ठीक है, अब इसको कर दो क्या, dot product left hand side में ले लो तो क्या आ जाएगा, two x by root twenty nine, ठीक है, I cap minus three Y by root twenty nine J cap plus four Z upon root twenty nine K cap is equals to six by root twenty nine. ये आ गया हमारा कार्टेशियन फॉर्म में। किस वेक्टर का इक्वेशन, इस वेक्टर का, इस वेक्टर का ये जो इक्वेशन है ना, ये इक्वेशन, इसका हमारा कार्टेशियन फॉर्म आ गया, ये, ये हमारा कार्टेशियन फॉर्म आ गया। ठीक है, अब इस कार्टेशियन फॉर्म में करना क्या तुम्हें कि लेफ्ट हैंड साइड में जो ये वेक्टर दे रखा है, जो बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए बार बार मैं बता रहा हूँ कि आई कैप जे कैप, यहाँ पे क्या दे रखा है कि जो लेफ्ट हैंड साइड में दे रखा है कार्टेशियन फॉर्म में अगर तुम लोगे तो एक गलती हो रही है, I am very sorry, ये आई कैप जे कैप नहीं होगा कार्टेशियन फॉर्म में, ये कहाँ से आ गया यार। ठीक है, तो ये कार्टेशियन फॉर्म में आ गया वेक्टर का इक्वेशन। तो इस फॉर्म में क्या है कि जो एक्स का कॉफिशिएंट है, अगर मैं तुम्हें डायरेक्ट ये फॉर्म दिखाऊं कि देखो ये प्लेन का इक्वेशन है, तो बिल्कुल है प्लेन का इक्वेशन, क्यों? Because ये लीनियर इक्वेशन दे रखा है एक्स वाई जेड में। अब मैं बोलूं तुमको इस फॉर्म में दिखाने के बाद कि मैं बोलूं कि नॉर्मल जो वेक्टर है, नॉर्मल वेक्टर का डायरेक्शन कोसाइन लिखो, तो तुम फटाफट क्या करोगे कि X Y Z, X Y Z का जो कॉफिशिएंट है ना two by root twenty nine, ये है ना एक्स, एक तो ये हो गया, एक हो गया हमारे पास minus three by root twenty nine, और ये क्या हो गया four by root twenty nine. ये क्या है? ये डायरेक्शन रेशियो है किसका? नॉर्मल वेक्टर का। पिछले video में मैंने काफी इंफेसिस करके बताया कि ये डायरेक्शन रेशियो है किसका? नॉर्मल वेक्टर का। तो तुमने फटाफट एक बार ऐसे नॉर्मल वेक्टर ड्रॉ कर लिया, नॉर्मल वेक्टर देखा क्या है, two by root twenty nine, आई कैप हो जाएगा minus three by root twenty nine और J cap and plus of four by root twenty nine K cap. ऐसे तुमने निकाल लिया। अब तुमने जब इसका मैग्नीट्यूड लिया तो इसका वन आ जाएगा, तो तुम क्या बोलोगे कि ये जो है क्या है, डायरेक्शन कोसाइन है, किसका, नॉर्मल वेक्टर का। जो प्लेन पर नॉर्मल वेक्टर है ना, ये नॉर्मल वेक्टर, ये जो ओ एन नॉर्मल वेक्टर, इसका डायरेक्शन कोसाइन है। और अगर मान लो कि इसका मैग्नीट्यूड वन नहीं आया होता, इसका मैग्नीट्यूड वन नहीं आया होता तो फिर डायरेक्शन रेशियो हो जाता। ऐसे तुम डायरेक्शन कोसाइन को भी डायरेक्शन रेशियो बोल सकते हो, एक ही बात है। और मान लो कि अगर तुमने प्लेन का इस फॉर्म में कार्टेशियन फॉर्म रखा, ये फॉर्म क्या हमारा, जैसे हमारे अगर तुमने प्लेन को इस फॉर्म में कार्टेशियन फॉर्म में रखा, जैसे ये देखो, अगर तुमने ये उठाया यहाँ पे, यहाँ पे इस फॉर्म से अगर कार्टेशियन फॉर्म में चेंज किया अगर तुमने प्लेन को, आर की जगह क्या लिखोगे, X I cap plus Y J cap plus Z K cap dot, ये क्या हो जाएगा, two I cap minus three J cap plus four K cap is equals to six. ये रख लिया। अब तुम क्या करोगे, इसको डॉट प्रोडक्ट लो तो क्या हो जाएगा, two x minus three Y plus four Z is equals to six. अब अगर मैंने तुम्हें ये दिखाया, बोला कि ये प्लेन का इक्वेशन है, बिल्कुल है, बिकॉज एक्स वाई जेड में लीनियर इक्वेशन है, तो ये प्लेन का इक्वेशन हो गया। अब तुम्हें पता है कि जो एक्स वाई जेड का कॉफिशिएंट होता है वो क्या होता है, नॉर्मल वेक्टर का डायरेक्शन रेशियो। यहाँ से तुमने नॉर्मल वेक्टर लिखा two I cap minus three J cap plus four K cap. अब तुमने मैग्नीट्यूड लिया है नॉर्मल वेक्टर का, वन के इक्वल नहीं मिला, तो तुम इसको क्या बोलोगे, टू माइनस थ्री एंड फोर को क्या बोलोगे, टू माइनस थ्री फोर को क्या बोलोगे, ये बन जाएगा हमारा डायरेक्शन रेशियो। ये डायरेक्शन रेशियो हो जाएगा किसका, नॉर्मल वेक्टर का। अब डायरेक्शन रेशियो को पता है कि अगर हम, हम लोग क्या करेंगे, एन वेक्टर को अगर मैं एन कैप बना दूं, मतलब मैग्नीट्यूड ऑफ एन वेक्टर से डिवाइड कर दूं, तो क्या हो जाएगा, रूट अंडर ट्वेंटी नाइन तीनों के नीचे आ जाएगा, तो फिर ये बन जाएगा डायरेक्शन रेशियो, ये डायरेक्शन रेशियो बन जाएगा, ये, ये तीन क्या आ जाएगा, फिर डायरेक्शन रेशियो आ जाएगा। आई होप मैंने जो समझाने की कोशिश की समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब आ जाओ एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन में। अब बच्चे देखो क्या बोल रहा है इसमें, ध्यान से देखो एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन में, find the direction cosine of the unit vector perpendicular to this plane passing through the origin. मान लो कि ये ऐसे करके ये प्लेन दे रखा है, ठीक है, ये हमारा प्लेन दे रखा है। इस प्लेन का यहाँ पे मान लो कि ये हो गया हमारा जेड एक्सिस, ये हो गया हमारा, ये हो गया हमारा जेड एक्सिस, ये हो गया हमारा वाई एक्सिस और ये हो गया हमारा एक्स एक्सिस, क्या है। और प्लेन जो है हमारा ऐसे दे रखा है मान लो, प्लेन हमारा ऐसे दे रखा है, ठीक है। अब क्या है कि ओरिजिन से जो हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, ये प्लेन पर ओरिजिन से, ये थ्री डी है, समझना पड़ेगा ये, ठीक है। ये हमारा वाई एक्सिस हो गया, ये पॉइंट हमारा पी है, ये पॉइंट पी है, ये ओ है। इस प्लेन का इक्वेशन मान लो वेक्टर फॉर्म में क्या दे रखा है, R vector dot six I cap minus three J cap minus two K cap plus one is equals to zero, ठीक है। अब ये क्या बोल रहा है कि find the direction cosine of the unit vector. ये जो ओपी वेक्टर है ना, ओपी वेक्टर, इस ओपी वेक्टर के डायरेक्शन में जो यूनिट वेक्टर है उसका डायरेक्शन कोसाइन बताओ, ये बोल रहा है, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे, सबसे पहले देखो हम लोग क्या करेंगे, प्लेन का इक्वेशन क्या दे रखा है, R vector dot six I cap minus three J cap minus two K cap plus one is equals to zero. ये प्लेन का इक्वेशन दे रखा है। अब ये प्लेन का इक्वेशन दो फॉर्मेट में भी हो सकता है, एक तो ऐसे भी हो सकता है प्लेन का R dot N cap is equals to D, एक ये भी हो सकता है, या तो ऐसे भी हो सकता है R vector dot N vector is equals to D one. इसमें भी हो सकता है, इसमें भी हो सकता है। पता कैसे चलेगा कि ये वाला प्लेन का इक्वेशन गिवन है, ये प्लेन का इक्वेशन गिवन है। तो यहाँ पे तो एन वेक्टर है, यहाँ पे एन कैप वेक्टर है। ये वेक्टर किसका काम कर रहा है, नॉर्मल का, जो प्लेन पर नॉर्मल है उसका काम कर रहा है, ठीक है। तो देख लेंगे, इसका हम लोग मैग्नीट्यूड निकाल के देख लेंगे। अगर इसका मैग्नीट्यूड वन के इक्वल आया तो फिर इस फॉर्म का है, और अगर इसका मैग्नीट्यूड वन के इक्वल नहीं आया तो फिर इस फॉर्म का है। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, इस कांस्टेंट को राइट हैंड साइड पे ले जाएंगे। तो क्या हो जाएगा, आर डॉट, ये क्या हो जाएगा, six I cap minus three J cap minus two K cap is equals to minus one. अब मैं बोलूँगा कि ये जो वेक्टर है, ये प्लेन पर जो नॉर्मल वेक्टर है उसके इक्वल है, तो बहुत बच्चे बोलेंगे हाँ बिल्कुल सही है, बट ये गलत है। ये अभी नॉर्मल वेक्टर नहीं बना, क्यों? बिकॉज राइट हैंड साइड में डी नहीं है। डी तो हमारा क्या डिस्टेंस है ना, तो डिस्टेंस तो पॉजिटिव होगा, राइट हैंड साइड में निगेटिव लिखा है, इसका मतलब अभी ये नॉर्मल वेक्टर नहीं है। इस बात को ध्यान में रखो। नॉर्मल वेक्टर कब बनेगा, जब तुम राइट हैंड साइड में कांस्टेंट को ले जाने के बाद उसे पॉजिटिव बनाओगे। तो यहाँ कांस्टेंट पॉजिटिव कैसे बनाओगे, माइनस से मल्टीप्लाई कर दो, तो आर वेक्टर डॉट ये क्या हो जाएगा, minus six I cap plus three J cap plus two K cap is equals to one, ये बन गया। अब ये जो वेक्टर है, या तो ये एन कैप हो सकता है और या तो ये एन वेक्टर हो सकता है। अभी पता कैसे चलेगा, अगर ये एन कैप हुआ तब तो इस फॉर्म का आ गया, और एन वेक्टर बना तब तो इस फॉर्म का आ गया। पता कैसे चलेगा, मैग्नीट्यूड से पता चलेगा। हमें करना क्या है कि इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकाल लो, minus six I cap plus three j cap plus two k cap. इसका मैग्नीट्यूड निकाल लेंगे तो मैग्नीट्यूड क्या होगा, root under minus six square plus of minus three plus three square plus two square. क्या मिलेगा हमें, thirty six plus nine plus four, forty nine, तो सेवन मिला, जो कि वन के इक्वल नहीं है। इसका मतलब क्या है कि ये जो इक्वेशन दे रखा है किस फॉर्म का, इस फॉर्म का है, तो ये हमारा यूनिट वेक्टर नहीं मिला, इसका मतलब इस फॉर्म का इक्वेशन है। अब क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है हमसे, डायरेक्शन कोसाइन बोल रहा है यूनिट वेक्टर का। तो अगर मैंने ये क्या मिल रहा है हमें, एन वेक्टर मिल गया हमें, एन वेक्टर क्या मिल गया, minus six i cap plus three j cap plus two k cap. तो नॉर्मल वेक्टर का डायरेक्शन रेशियो क्या मिला, direction ratio of normal vector, यहां क्या बोलेंगे, direction ratios of normal vector क्या मिल गया हमें, माइनस सिक्स, थ्री और टू, ये मिल गया। और ये डायरेक्शन रेशियो जो जिस नॉर्मल वेक्टर का मिला वो तो ओरिजिन ही से पास कर रहा है, तो हमें क्या चाहिए, इसी ओपी वेक्टर, ये हमारा क्या मिल गया, एन वेक्टर किसके इक्वल है, ओपी वेक्टर के इक्वल है। इस फिगर के अकॉर्डिंग, ये जो फिगर है ना, इस फिगर के अकॉर्डिंग ये जो वेक्टर दिख रहा है ये किसके इक्वल है, ओपी वेक्टर के अकॉर्डिंग, ये ओपी वेक्टर के इक्वल है। बट यहाँ पे क्या बोल रहा है कि ओपी वेक्टर के डायरेक्शन में जो यूनिट वेक्टर है उसका डायरेक्शन कोसाइन बताओ, तो कुछ नहीं है, इसको डिवाइड कर दो किससे, मैग्नीट्यूड ऑफ एन वेक्टर से, तो ये क्या बन जाएगा, एन कैप बन जाएगा। क्या इसका मैग्नीट्यूड सेवन आ रहा है ना, तो ये क्या हो जाएगा, minus six upon seven i cap plus three upon seven j cap plus two upon seven k cap हो गया। अब ये किसका काम करेगा, एल का, ये किसका काम करेगा, एम का, और ये एन का। पता है ना कि अगर हमने कोई भी यूनिट वेक्टर लिखा तो यूनिट वेक्टर में जो आई कैप का जो कॉफिशिएंट होता है वो क्या होता है, आई कैप, जे कैप और के कैप का कॉफिशिएंट क्या होता है, L M N, direction cosines होता है। और ये जो एन कैप वेक्टर है ये वेक्टर किसके अलोंग यूनिट वेक्टर है, ओ एन ओ पी के अलोंग यूनिट वेक्टर है, ठीक है। तो इसका मतलब यूनिट वेक्टर ओरिजिन से पास करेगा, इसी के अलोंग है ना ऐसे यूनिट वेक्टर, ये एन कैप वेक्टर, तो ये वेक्टर भी तो ओरिजिन से पास करेगा, इसको शिफ्ट करके यहाँ पे कर दो, पैरेलल है ना, तो ये भी ओरिजिन से पास करेगा, तो हमारा ये आंसर हो गया। हमसे क्या बोल रहा था, तो यहाँ पे लिख लो, hence direction cosines, hence direction cosines of n cap are क्या हो गया, minus six upon seven, three upon seven और टू अपॉन सेवन। और डायरेक्शन रेशियो बोलता नॉर्मल वेक्टर का जो ओरिजिन से पास कर रहा है, तो डायरेक्शन रेशियो क्या हो जाता है, यही minus six, three and two, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो गया, ये जो है ना हमारा आंसर हो गया। आगे बात समझ में, ठीक है। अब आ जाओ नेक्स्ट एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर फिफ्टीन में।